September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस, क्या आपका रिश्ता सुधरेगा? जी हाँ, आज इसी टॉपिक पर मैं रीडिंग कर रही हूँ क्योंकि हमारे फैमिली मेम्बर्स में ज़्यादातर लोग ऐसे हैं जिनके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा you know खटास आ चुकी है, रिश्ता बहुत बुरी तरीके से बिगड़ चुका है। तो क्या आने वाले वक्त में, आने वाले समय में आप दोनों का रिश्ता सुधर पाएगा या फिर नहीं? ईश्वर क्या कहते हैं आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर, आप दोनों का भविष्य कैसा है? ठीक है, तो इन सारी बातों की जानकारी आपको आज की रीडिंग में हम देने वाले हैं गाइस। ठीक है, तो रिलेशनशिप की मंजिल क्या होने वाली है आप दोनों की, किस तरीके से आप दोनों के रिश्ते में सुधार होगी, है ना, ये सारी बातें मैं आज आपको बता रही हूँ इस रीडिंग में। समझ गए ना गाइस? तो चलिए अब बारी है पाइल सिलेक्शन करने की। पाइल नंबर वन पर अल्फ़ाबेट है A F D M V O C L G Q T R और वाई। ये है हमारा पाइल नंबर वन। और आज लाइट है ही नहीं गाइस, तो थोड़ा अंधेरा भी हो सकता है, मैनेज कर लेना। ठीक है, आपको अपने पर्सन का नाम का पहला अक्षर सेलेक्ट करना है। A F D M V O C L G Q T R और वाई। पाइल नंबर वन देखकर बताते हैं आपको कि आपका रिश्ता आखिर किस कगार पर पहुंचेगा, बिगड़ा हुआ रिश्ता सुधरेगा या फिर नहीं, है ना, ये सारी बातें आपको जानकारी देंगे। पाइल नंबर टू में है B K H P S X E I J N U W और जेड। मैं रिपीट करती हूँ, B K H P S X E I J N U W और जेड। ये है हमारा पाइल नंबर टू। तो फटाफट पॉजिटिव एनर्जी में रहिए, दिल पर हाथ रखिए और कर लीजिए अपने उस पाइल को सेलेक्ट जिसपे है आपके पर्सन का नाम का पहला अक्षर। और इतना कहते हुए लाइट तो आ गई गाइस, पर पता नहीं कितनी देर रहेगी क्योंकि आज लाइट का जाना आना लगा हुआ है। तो चलिए गाइस, आई होप आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है। स्टार्ट करते हैं नंबर वन की रीडिंग से। ये है हमारा पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी सेलेक्ट किया है A F D M V O C L G Q T R Y. तो क्या आपका रिश्ता सुधर पाएगा, सुधार होगा इस रिश्ते में, बनेगा कुछ जो बिगड़ा है, है ना? चलिए देखते हैं, आपके पर्सन की एनर्जी ही देखेंगे हम, क्योंकि आप, आप तो चाहते हो कि रिलेशनशिप में सुधार आए, है ना, पर आपके चाहने से तो होगा नहीं। ताली तो दो हाथ से बजती है। रिलेशनशिप में दो इंसान की मंजूरी होती है और आपके पर्सन की एनर्जीज क्या है, क्या वो चाहते हैं कि ये रिश्ता सुधरे, आगे बढ़े, आप दोनों का रिकॉन्सिलेशन हो, आप दोनों का रीयूनियन हो, क्या ये इंसान चाहते हैं? देखते हैं क्या निकल कर आता है। ठीक है, फोर ऑफ कप्स का पहला कार्ड आया है गाइस। हम्म। अभी इनकी एनर्जी देखकर तो ऐसा लग रहा है कि ये बिल्कुल भी आ, रिश्ते को मौका देना नहीं चाहते या सुधार करना नहीं चाहते, रूठे हुए हैं, गुस्से में नज़र आ रहे हैं आपके पर्सन, है ना, आपसे दूर हो रहे हैं या फिर आ, आपके ऑफर्स को ठुकरा रहे हैं, ऐसा लग रहा है। तो गुस्से वाली भावना भावना जो है मुझे नज़र आती है। देखते हैं कि ये भावना क्या सच में फीलिंग इनकी ऐसी ही है, क्या ये इस ऑफर को एक्सेप्ट सच में नहीं करना चाहते। फूल का कार्ड आ गया है। <laughs> Two of pentacles, okay, nine of cups, cool, emperor, chariot, ये हुई ना बात। <laughs> Oh my God, major arcana से दो बड़े कार्ड्स निकल कर आ चुके हैं ऑलरेडी, दो कार्ड्स और निकालेंगे। किंग ऑफ पेंटिकल्स, क्या आप दोनों का रिश्ता सुधरेगा? जस्टिस, वाह। तो ये रहे कार्ड्स गाइस जो मैंने निकाले हैं इस डेक से। यहाँ से भी मैं कुछ चार कार्ड्स निकालूंगी। तो मेजर अरकाना से तीन कार्ड्स निकल कर आ चुके हैं, ठीक है। पाइल नंबर वन, आठ में से तीन कार्ड्स मेजर अरकाना से है। मेजर का मतलब ही होता है कोई बड़ा एक्शन, समझ रहे हो ना। मेजर अरकाना का मतलब होता, होता है बड़ा एक्शन, जिसे होना ही है, जिसे कोई नहीं बदल सकता, ठीक है।
Wow, Ten of Pentacles, beautiful. Three of Pentacles. <laughs> King of Wands. एक और लास्ट कार्ड यहाँ से निकालेंगे गाइस, नाइन ऑफ वैंड्स। ठीक है, तो चलिए ये चार कार्ड्स मैंने निकाल लिए हैं यहाँ से, और यहाँ पर मैंने जगह खाली रखी है क्योंकि मुझे और भी कार्ड्स निकालने हैं। उन कार्ड्स को मैं थोड़ी देर बाद निकालूंगी, पहले इन कार्ड्स की रीडिंग करेंगे गाइस, ठीक है। उसके बाद में इस जगह को भी हम भरेंगे। यहाँ पर एंजल मैसेजेस और एक एनर्जी ऑरेकल कार्ड से भी मैसेजेस निकालेंगे और फिर आपको बताएंगे कि आगे क्या होने वाला है। पहले इन कार्ड्स को देख लेते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा पाइल नंबर वन कि तीन मेजर अरकाना से कार्ड्स निकल कर आए हैं, जिसमें लिब्रा की एनर्जी बहुत स्ट्रांग नजर आ रही है, कैंसर की एनर्जी स्ट्रांग है, उसके बाद एरीज की एनर्जी भी स्ट्रांग है। इसके अलावा वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, फायर साइन है लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। तो यही ज़्यादा बड़े साइन, ज़्यादा साइन और एलिमेंट निकल कर यहाँ पर आए हैं। एयर साइन शायद आज नदारत है रीडिंग से, है ना। तो गाइज कोई बात नहीं, अगर आपके पर्सन का साइन नहीं आया है, आपने अल्फ़ाबेट सेलेक्ट किया है, रीडिंग आपके लिए भी है, ठीक है। तो आप दोनों के रिश्ते में क्या सुधार आएगा, आपको इन कार्ड्स को देखकर क्या महसूस हो रहा है, है ना। सबसे पहले मैं आपको बता दूं गाइस कि शुरुआत में ही मैंने आपसे कहा था कि ये इंसान कुछ नाराज़ नज़र आ रहे हैं, ये इंसान गुस्से में नज़र आ रहे हैं, ऐसा दिखा रहे हैं कि इनको रिलेशनशिप में या फिर इस इस रिश्ते में इंटरेस्ट नहीं है, आपके साथ जो रिश्ता है ना उसमें इनको खासी दिलचस्पी नहीं है, इस तरीके का ये प्रिटेंड कर रहे हैं, ये दिखा रहे हैं। तो इस पर मुझे एक गाना याद आ गया। मैं <laughs> मैं आपको बता दूं गाइस कि जो पहला ही कार्ड है, इस इंसान की जो है दिखावटी चीज़ें मुझे नज़र आ रही है, बनावटी गुस्सा नज़र आ रहा है। और इस पे एक गाना ये याद आया है गाइस मुझे, झूठा है ये गुस्सा तेरा सच्चा नहीं, सच्चे प्रेमी को तड़पाना अच्छा नहीं। समझ गए ना गाइस? जी हाँ, ये जो गुस्सा है, ये जो आपको इग्नोर करना है, ये सारी की सारी बातें बकवास है। ये सारी की सारी जो है चीज़ें आपको दिखाई जा रही है, ये गुस्सा बनावटी है, ये ईगो बनावटी है, है ना। ये इंसान जो मुझे नज़र आ रहे हैं ना, ये आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। जी हाँ, परेश देखिए, क्योंकि बिल्कुल उसके बगल में फूल का भी कार्ड आया है, यानी कि ये इंसान ना आपको सता रहा है, ठीक है, आपसे बातें नहीं कर रहा। एम्परर का कार्ड यहाँ पर आया है जो दिखा रहा है कि यहाँ पर भी चुप्पी साध रखी है। फोर ऑफ कप्स को देखकर भी लगता है कि चुप्पी साध रखी है। बिल्कुल कि बिल्कुल भी आपको ना अपने मन की बातें नहीं जाहिर कर रही है, आपको प्रिटेंड तो कर रहे हैं, दिखावा तो कर रहे हैं कि मुझे तुम्हारे साथ रिश्ता आप ठीक नहीं करना, मुझे तुम्हारे साथ रिश्ता आगे नहीं चाहिए, मैं अपनी ज़िंदगी में मस्त हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में खुश हूँ, तुम चलो अपने रास्ते, मैं चलता हूँ या चलती हूँ अपने रास्ते, अपनी अपनी ज़िंदगी का सफ़र है, हम चल चलते रहते हैं, हमें एक दूसरे से क्या लेना देना। इस तरीके की चीज़ें आपको दिखा कर कर ना आपको बहुत ज़्यादा ये इंसान परेशान कर रहा है, आपको तकलीफ दे रहा है। पर क्या सच्चाई यही है गाइज? ये बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है जो ये इंसान दिखा रहा है। गाइज मैं आपको बता दूं कि आप दोनों के रिलेशनशिप में बहुत हद तक मुझे ऐसा लग रहा है गाइस कि दो चीज़ों की वजह से आप दोनों के रिश्ते में ना दरार आई है, आप दोनों का रिश्ता खराब हुआ है, है ना। वो दो रीज़न जो है वो मैं आपको बता दूं। पहला रीज़न मुझे यहाँ पर नज़र आया है थ्री ऑफ पेंटिकल, जिसे देखकर लगता है कि आप दोनों के बीच में ना बहुत अच्छी पार्टनरशिप थी, पार्टनरशिप थी, आप दोनों एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में बहुत अच्छा जा रहे थे, है ना, एक दूसरे पर भरोसा करते थे, और अचानक से कुछ ऐसा हो गया ना कि आपके पा-, पार्टनर ने आपके साथ पार्टनरशिप तोड़कर किसी और के साथ पार्टनरशिप कर ली। अब डायरेक्ट आप समझ लो कि मैं तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा की तरफ इशारा कर रही हूँ, यानी कि थर्ड पार्टी की तरफ मेरा इशारा है कि थर्ड पार्टी कोई ना कोई घुसी है आप दोनों के रिलेशनशिप में, जिसके वजह से ये इंसान ना बिल्कुल, अ, फाइनल, मतलब इन्होंने ना आपके बारे में बिल्कुल भी इन्होंने नहीं सोचा और थर्ड पार्टी के साथ जाकर बिल्कुल you know उनकी बातें मान ली, उनके इशारों पर चले गए, उनके साथ दोस्ती कर ली, उनके साथ फ्रेंडशिप कर ली, उनकी बातों में आ गए, जो भी किया है गाइस थर्ड पार्टी की वजह से ही रिश्ते में आज मुझे जो है समस्याएं आप दोनों की नजर आ रही है, ठीक है। तो आपके साथ पार्टनरशिप तोड़ना और किसी और के साथ पार्टनरशिप करना, ये प्रॉब्लम एक रही मुझे नजर आती है। दूसरा प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर टू ऑफ पेंटिकल्स का नजर आ रहा है, जो बताता है कि किसी और चीज को लेकर भी आपके पर्सन, अ, डिसीजन नहीं ले पाए, यानी कि you know एक तरफ आप हो, दूसरी तरफ कुछ और चीज़ें हैं, इनकी पर्सनल प्रॉब्लम्स हो सकती है, फैमिली प्रॉब्लम्स हो सकती है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हो सकती है, आप दोनों के बीच में आ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका तालमेल सही नहीं बैठ रहा था, तो ये इंसान बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया, जिसके वजह से भी मुझे लगता है कि इस इंसान ने अपनी ना मनमर्जी कर ली और अचानक से डिसाइड कर लिया, अचानक से फैसला कर लिया कि इनको जो है अब इस रिश्ते में नहीं रहना है। और अभी जो है अभी आप दोनों के बीच में मुझे बहुत बड़ा डिस्टेंस नज़र आ रहा है, दूरी नज़र आ रही है, चुप्पी नज़र आ रही है, खामोशी नज़र आ रही है। तो ये सारी चीज़ें हुई है आपके रिलेशनशिप में पाइल नंबर वन। तो ये तो रही पास्ट की कुछ बातें जो मुझे नज़र आई है। अब ज़रूरी नहीं कि यही कंडीशन रहा हो, कुछ और भी बातें हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स भी मुझे नजर आया है जो बताता है कि आ, ये इंसान <clears throat> या तो बहुत ज़्यादा कैरियर ओरिएंटेड है, सक्सेसफुल बिजनेसमैन होना चाहते हैं, या बहुत पैसा कमाना चाहते हैं, हर दम जो है अपने सपनों के पीछे भागते रहते हैं, या फिर ये भी हो सकता है कि आ, बहुत यू नो बहुत स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल बैकग्राउंड वाली फैमिली से आते हैं, फादर बिजनेसमैन है ऐसा लगता है, सरकारी जॉब है इनके फादर की ऐसा लगता है। जो भी हो, फादर का आ, बहुत ज़्यादा चलता है इनके घर में ना, नियम कानून ऐसा लगता है। तो जो भी हो गाइस, शुरुआत में आप दोनों के बीच में जो भी रिलेशनशिप था वो किसी और के वजह से ही टूटा हुआ मुझे नजर आता है और रिश्ते में खराबी भी इसी वजह से आई है। तो आज का सवाल तो ये है कि क्या आपका टूटा हुआ बिखरा हुआ रिश्ता सुधरेगा? तो देखिए, मैंने कह दिया है कि झूठा है ये गुस्सा तेरा सच्चा नहीं, सच्चे प्रेमी को तड़पाना अच्छा नहीं है। जबकि आपके पर्सन यहाँ पर झूठा गुस्सा आपको दिखा रहे, झूठा इग्नोर आपको कर रहे, झूठा चुप्पी इन्होंने साथ रखा है, जबकि मन के अंदर मुझे नजर आ रहा है कि ये इंसान जो है आपको बहुत ज़्यादा चाहते हैं, आपको बहुत पाना चाहते हैं। गाइज, नाइन ऑफ कप्स का जब यहाँ पर कार्ड आता है ना, ये दिखाता है एक इंसान की इच्छा को, है ना, कि जब हम किसी चीज़ को पाने की उम्मीद करते हैं और वो चीज़ हमारे पास अगर नहीं होती है तो हमको ना अधूरापन महसूस होता है कि कुछ चीज़ तो है जो मिसिंग है, कुछ चीज़ तो है जो लाइफ में you know सारी चीज़ें होने के बावजूद भी एक चीज़ है जिसकी कमी महसूस हो रही है। तो अपने आप को आपके पर्सन फुलफिल्ड महसूस नहीं कर रहे, यानी कि भर भर भरा हुआ you know ज़िंदगी में सब चीज़ है, ऐसी चीज़ें महसूस नहीं कर रहे। उनको ना कहीं ना कहीं सेटिस्फैक्शन नहीं हो रहा, कहीं ना कहीं लैक कर रहे, किसी ना किसी चीज़ की कमी है। और कप्स की एनर्जी जब भी आप आ, जब भी रीडिंग में आती है, आपको ध्यान देना है कि ये जो कमी आपके पर्सन महसूस कर रहे हैं वो है प्यार की कमी। और प्यार कहाँ पर था? प्यार था आपके पास, बाकी दूसरी जगह पर तो देखिए मुझे लालच ही लालच नज़र आ रहा है, है ना, ईगो नज़र आ रहा है, बहुत ज़्यादा प्रेशराइज करना नज़र आ रहा है। पर जो प्यार की जो चीज़ें होती है, इमोशनल फीलिंग्स वगैरह जो होती है ना गाइज, उसे अगर कोई फुलफिल कर सकता है, इनका कोई भर सकता है, इनकी इच्छा पूर्ति अगर कोई कर सकता है, तो वो है आपकी एनर्जी। यानी कि आप इनके लिए एक विश फुलफिलमेंट की तरह हो जो इनको प्यार का सप्लाई करता है। समझ गए? प्यार का सप्लाई हर कोई नहीं कर सकता गाइज। हम रिलेशनशिप में बहुत सारे लोगों के साथ रह सकते हैं, है ना, आ, बहुत जल्दी हम किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं, फिजिकली अट्रैक्ट हो जाते हैं, फाइनेंशियली अट्रैक्ट हो जाते हैं, पर उन सारी चीज़ों से ना हमें प्यार का सप्लाई नहीं मिलता है, वो सिर्फ कुछ पलों का आकर्षण होता है। तो अगर आपके पर्सन भी थर्ड पार्टी में चले गए हैं तो किसी चीज़ के आकर्षण की वजह से गए हैं, प्यार इनको वहाँ से नहीं मिल पा रहा, क्योंकि प्यार का जो फुलफिलमेंट है, इनका जो डिज़ायर है ना, वो डिज़ायर, इनका जो सपना है, वो सिर्फ और सिर्फ आपसे पूरा होता है। तो जो भी ये इंसान दिखा रहे हैं ना, जो बनावटी हंसी ये हंस रहा है, जो बनावटी गुस्सा ये इंसान दिखा रहा है, वो सारी चीज़ें सिर्फ दिखावे के लिए है गाइज। और मैं कहती रहती हूँ कि दिखावे पर मत जाओ, अकल लगाओ। तो अकल यहाँ पर यही लगानी है आपको गाइज कि बावजूद इसके ये इंसान आपसे दूरी मेंटेन कर रहा है, डिस्टेंस मेंटेन कर रहा है, पर मन ही मन ये इंसान आपको ही पाना चाहता है, क्योंकि आप इनके लिए एक वो इच्छा हो जो इनकी अभी अधूरी है, जिसे ये पूरा करना चाहते हैं। प्यार के मामले में ये सिर्फ आपको सोचते हैं, प्यार सिर्फ आपसे पाना चाहते हैं, पर कुछ उलझनों की वजह से ना गाइस ये इंसान अभी आपको प्रिटेंड कर रहे हैं, आपको ये दिखा रहे हैं कि ये आपसे कोई भी रिलेशनशिप नहीं रखना चाहते या फिर इनको आपकी ज़रूरत नहीं है, फोर ऑफ कप्स। पर ये सरासर बकवास है, ये सरासर झूठी चीज़ें हैं जो ये आपको दिखा रहे हैं। अंदर अगर आप देखोगे ना गाइस तो इनके अंदर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बताती है कि इनको सक्सेस चाहिए। ये मैं नहीं कहती ना कि इनको पैसा नहीं चाहिए। देखिए पेंटिकल्स की कार्ड यहाँ पर आया है, टेन ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर भी आया है, यानी कि इनको एक ऐसा कैरियर चाहिए, इनको एक ऐसा परिवार चाहिए जहां पर किसी चीज़ की कमी ना हो, पर साथ में ये आपको भी खोना नहीं चाहते। देखिए पेंटिकल्स के साथ आपको कप्स की एनर्जी भरी हुई नजर आ रही है यहाँ पर, यानी कि इनको प्यार भी चाहिए, इनको सक्सेस भी चाहिए, इनको वो नाम भी चाहिए, यानी कि सारी चीज़ें ये इंसान हासिल करके रहेंगे, पर आपके साथ, you know कि आपको अपने से दूर कर दिया, आपके साथ रिलेशनशिप टोटली तोड़ दिया और उसके बाद इनको सारी चीज़ें चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है गाइज। इनको ना सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन चाहिए, सारी चीज़ें इनको चाहिए तो चाहिए, समझ गए गाइज। देखिए यहाँ पर जस्टिस का भी कार्ड आया है, यहाँ पर चैरिट का भी कार्ड आया है, और ये दोनों ही कार्ड बता रहे हैं कि आपके पर्सन डेफिनेटली आपको इस कदर चाहते हैं, इस कदर आपको पसंद करते हैं गाइस कि ये इंसान डेफिनेटली आपके और इनके रिलेशनशिप को जो है सुधारने के लिए डेफिनेटली कोई ना कोई कदम बढ़ाएंगे। जस्टिस कार्ड ऐसी टॉपिक में अगर आ गया, हमारा आज का टॉपिक क्या है कि क्या आप दोनों का बिगड़ा हुआ रिश्ता सुधरेगा, क्या इसमें कोई चीज़ें बनेगी, है ना, टूटा हुआ जो रिश्ता है। तो जस्टिस का कार्ड ऐसे रीडिंग में आने का मतलब है कि न्याय आपके फेवर में होना है, आप दोनों का रिश्ता डेफिनेटली सुधरेगा, आपको इंसाफ मिलेगा, आप दोनों का रीयूनियन होगा, आप दो, दोनों का मिलना होगा, है ना, क्योंकि ये जो इंसाफ है ये ऊपर वाले का इंसाफ होने वाला है गाइज, क्योंकि यहाँ पर नजर आ चुका है कि आपके दिल को तोड़ा गया है, है ना, आपके साथ अच्छी खासी इनकी रिलेशनशिप जो चल रही थी उसमें या तो कोई बीच में आ गया या आपके पार्टनर ने किसी और को बीच में घुसा दिया है, है ना, जिसके वजह से आपके साथ नाइंसाफी हुई है। तो ईश्वर ने कह दिया है गाइस कि इंसाफ आपके फेवर में होगा, और ये, ये कार्ड ही होता है रीयूनियन का कार्ड, समझ गए, ये कार्ड ही होता है वापस मिलने का कार्ड, ये कार्ड ही होता है रिश्ता बनने का कार्ड, ठीक है। तो आपके रिलेशनशिप में सुधार डेफिनेटली होकर ही रहेगी, ये प्रॉमिस मेरा नहीं है गाइज, ये प्रॉमिस है ऊपर वाले का, ठीक है। और आप दोनों का रिलेशनशिप जो है इसी तरीके से you know कि जब विश फुल फुलफिल होती है, है ना, जो हमारी अधूरी इच्छा जब पूरी होती है तभी इंसान इस तरीके से रिलैक्स होकर खुश होकर रह सकता है, है ना। तो इनकी भी विश है कि आपको जस्टिस मिले, है ना।
पर यहाँ पर अगर देरी हो रही है, डिले हो रही है, तो आपको समझना है कि मेन इंपॉर्टेंट जो फैक्टर यहाँ पर है वो है थर्ड पार्टी और टू ऑफ पेंटिकल, जिसके बीच में आपके पर्सन कहीं ना कहीं कंफ्यूज है। पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स ने हमको यहाँ पर ये दिखा दिया कि जो पार्टनरशिप आपके पर्सन अभी किसी और के साथ कर रहे हैं उसके टूटने का वक्त आ गया है, ठीक है। तो यहाँ से पार्टनरशिप टूटना यानी कि आपके साथ फिर से पार्टनरशिप बनना, आपके साथ फिर से एक रिश्ता बनना, आपके साथ आकर हाथ मिलाना, आपके साथ आकर दिल से दिल को मिलाना, यानी कि थर्ड पार्टी के साथ पार्टनरशिप ब्रेक हो रही है और आपके साथ पार्टनरशिप यहाँ पर बनने वाली है। तो जस्टिस यहाँ पर हमें जो मिल रहा है ना गाइज, वो जस्टिस है थ्री ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि जो दर्द आपको मिला है वही दर्द अब थर्ड पार्टी को मिलने वाली है, क्योंकि आपके पर्सन उनके दिल को तोड़कर, उनके उनके प्रपोजल को ठुकराकर, उनके साथ बिजनेस को छोड़कर, उनके साथ फैमिली रिलेशनशिप को छोड़कर, सारी चीज़ें छोड़कर ये इंसान जो है आपकी कदर करेगा, आपके लिए जो है इंसाफ ये इंसान करेगा और आपके साथ रियूनियन करेगा। तो रिश्ता सुधरना ऐसे है गाइस, और आपके पर्सन ही ये सारी चीज़ें करने वाले हैं। आपको कोई भी तकलीफ लेने की ज़रूरत मुझे यहाँ पर नज़र नहीं आती। देखिए गाइस, चैरिट जैसा एक्शन हमें रीडिंग में मिला है, है ना। अब चैरिट का एक्शन क्या होता है कि हाँ, थर्ड पार्टी की ऐसी की तैसी, थर्ड पार्टी की बातें नहीं सुननी है, थर्ड पार्टी से अब रिश्ता तोड़ना है, थर्ड पार्टी का बहुत जो है हो गया हंगामा, जितना करना था थर्ड पार्टी ने कर लिया, जितनी बातें मनवानी थी थर्ड पार्टी ने मनवा ली, अब मुझे किसी की नहीं परवाह, अब मुझे अपने दिल की आवाज़ को सुननी है, अब मुझे स्ट्रॉन्ग एक्शन लेना है, अब मुझे कमिटमेंट देना है, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपके पर्सन की भावनाओं में है, ये इंसान ये सारी चीज़ें करेंगे, पर अभी यहाँ पर ये आपको एटीट्यूड दिखा रहे हैं, गुस्सा दिखा रहे हैं, है ना। ये इंसान आपको ऐसा ऐसा महसूस करा रहे हैं कि इनको आपके साथ कोई भी लेना देना नहीं है, पर मुझे तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इनका लेना देना आपके साथ ही नजर आ रहा है, क्योंकि थर्ड पार्टी से तो ये इंसान निकलता हुआ मुझे नजर आया है। तो इनके चैरिट के एक्शन के लिए तैयार हो जाओ गाइज, ये इंसान आपको डेफिनेटली पाना चाहते हैं, पर मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा you know इनको वक्त देने की ज़रूरत है। मैं नहीं चाहती कि आप इनको ऑफर्स दो, मैं नहीं चाहती कि आप इनको ना <clears throat> इनके ईगो को और भी ज़्यादा बूस्ट करो, है ना। हम लोग कभी-कभी ऐसा करते हैं, हम हद से ज़्यादा ही आ, लोगों के सामने ना रोना धोना, बेगिंग प्लीडिंग करते हैं, ऐसे करने से हमारी वैल्यू कम हो जाती है। तो आपको ये सारी चीज़ें करना है। ये इंसान आपको सता रहा है, ये इंसान ना आपको नचा रहा है। मुझे, मैं चाहती हूँ कि आप ऐसा बनो कि ये इंसान जो है आपके इशारों पर नाचे, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये कार्ड भी आया है नाइन ऑफ वैंड्स। अब ये कार्ड भी वही चीज़ें दिखा रहा है कि इस इंसान के मन में है, है ना, इस इंसान के मन में ये है कि ये रिश्ता निभा नहीं पाए, है ना। ये इंसान अपनी गलतियों को थोड़ा सा you know ये इंसान दिखा नहीं रहे, एक्सेप्ट नहीं कर रहे आपके सामने। सबसे बड़ी समस्या यहाँ पर यही नजर आती है ना कि अंदर से टूटा हुआ इंसान है, अंदर से ये महसूस कर चुका है कि मैं फेल हो गया हूँ, रिलेशनशिप संभाली नहीं गई मुझसे, मेरे दिल में दर्द भी होता है, पर मैं कैसे बता दूं, मैं कैसे झुकूं। तो ये इंसान झुकना पसंद नहीं कर रहे आपके सामने, समझ गए। पर इनको झुकाया जाएगा, ये मेरा दावा है आपको कि इस इंसान को ना अंदर से एहसास तो हो चुका है कि गलतियां इनकी थी, इन्होंने ही आपको ठुकरा कर किसी और का हाथ थामा है, किसी और की बातें मानी है, इनकी ही लाइफ में प्रॉब्लम्स थी, इन्होंने ही आपको एटीट्यूड दिखाया, इन्होंने ही आपको गुस्सा दिखाया है ना। और ये खुद चाहते हैं कि आप इनके सामने झुको, और ऐसा मन में जब ये सारी चीज़ें आ चुकी है गाइस तो जबान पर आने पर इस पे वक्त नहीं लगेगा गाइस, क्योंकि ऊपर वाले का जो लाठी है ना यहाँ पर पड़ने वाला है। यहाँ पर जस्टिस आपको मिलने वाली है, इंसाफ आपको मिलने वाला है, रिश्ता आपके पर्सन को आकर ही सुधारना है गाइस, ठीक है। आप कुछ करने की जरूरत नहीं है। मैंने कहा ना कि कर्मा जो है इस इंसान को अपनी अपने ईगो से निकालेगा, इनके घमंड से कर्मा इनको निकालेगा गाइस। और ये इंसान जो है आपके लाइफ में डेफिनेटली इस रिश्ते को बनाने के लिए एक मौका मांगते हुए, आपसे माफ़ी मांगते हुए ये इंसान वापस आपकी लाइफ में डेफिनेटली आएगा। और आप दोनों की जो विश है, है ना, इस रिश्ते में सक्सेसफुल होने की, है ना, ये विश जो है आपके पर्सन भी कहीं ना कहीं चाहते हैं। देखिए यहाँ पर हमें नाइन ऑफ कप्स का कार्ड मिला है, यानी कि ये आपको चाहते हैं, इनडायरेक्ट वे में ये आपको चाहते हैं, पर डायरेक्ट वे में ये आपको बता नहीं पा रहे, बता नहीं रहे गाइस, क्योंकि हद से ज़्यादा ही घमंडी है आपका ये इंसान, हद से ज़्यादा ही नाक में गुस्सा है इस इंसान के। अपने आप को ना किसी के सामने झुकाना पसंद नहीं करता ये इंसान, और इसी वजह से गाइस आपको बहुत सारा रूड बिहेवियर दिखा रहा है ये इंसान, है ना, पत्थर जैसा। देखिए यहाँ पर किंग ऑफ वैंड्स भी आया है, है ना, ये भी दिखा रहा है कि बहुत ज़्यादा आपको आपके सामने वो सारी चीज़ें ये इंसान करके दिखा रहा है जिससे कि आपको चोट पड़े या फिर you know आप आपके सामने झुकना पसंद नहीं कर रहा। पर ईश्वर इतना बलवान है गाइज कि ये इंसान आपके सामने डेफिनेटली झुकेगा ही, और ये इंसान बोल्ड डिसीजन लेकर, बोल्ड कमिटमेंट लेकर आपकी तरफ ट्रैवल करेगा आने वाले दिनों में, ठीक है। तो चलिए आप दोनों के रिश्ते में बहुत खूबसूरत ये जो आज का जो हमारा रीडिंग है उसका सबसे बड़ा जो इक्का है वो है जस्टिस का कार्ड, जिसने बता दिया है कि हाँ रिश्ते में सुधार होगी और फैसला जो है आपके ही हक में होने वाला है, और आपके पर्सन डेफिनेटली इस जस्टिस को लेकर जो है आपके लाइफ में वापस ट्रैवल करते हुए नजर आए हैं, ठीक है। तो ये रही, रही वो बातें जो मुझे नजर आई है। चलिए अब देखते हैं दूसरे कार्ड से क्या होने वाला है गाइज। ऑरेकल कार्ड से मैं दो कार्ड्स निकालूंगी यहाँ से, देखते हैं यूनिवर्स क्या कहती है।
स्लोइंग डाउन, जी हाँ डेफिनेटली देखिए स्लोइंग डाउन का पहला कार्ड आया है। यूनिवर्स भी जानती है कि आप दोनों का रिश्ता भी बहुत बहुत यू नो कछुए की चाल पर चल रहा है। यू नो आप इंतजार कर रहे हो रही इस इंसान का क्या है कि ये आगे बढ़ ही नहीं रहा। देखिए पहला ही कार्ड जो फोर ऑफ कप्स का आया है वही बिल्कुल यहाँ पर है, यानी कि ये इंसान ना बहुत आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाएगा, ये इंसान बहुत टाइम लेगा हो सकता है, है ना, क्योंकि ये अभी ना अपनी दुनिया में है। देखिए फूल का कार्ड आया है, है ना, इस इंसान को ऐसा महसूस हो रहा है कि आप ही झुको, आप ही इनके पीछे आओ, ये मैं मस्त हूँ तुम्हारे बिना, लेकिन अंदर का सिचुएशन कुछ और है गाइस, दिखावा यहाँ पर कुछ और चल रहा है। तो अभी आप दोनों का रिलेशनशिप बिल्कुल कछुए की चाल पर है, पर आने वाले दिनों में देखिए यहाँ पर ये, ये धमाकेदार जो है स्पीड वाली एनर्जी, चैरिट वाली एनर्जी, चैरिट वाला एक्शन जो है आपके पर्सन लेंगे, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी डाउट में रहने की जरूरत नहीं है, शक बिल्कुल भी नहीं करना है गाइस, ठीक है, क्योंकि ये जो स्लो मूवमेंट है, है ना, ये सारी चीजें बदलेगी, स्पीड इस रिलेशनशिप में डेफिनेटली आकर ही रहेगा गाइस, ठीक है। इस मैं चाहती हूँ कि इस इंसान का ईगो जल्द से जल्द खत्म हो, जल्द से जल्द। मुझे ये इंसान बहुत ज़्यादा घमंडी और बहुत ज़्यादा एटीट्यूड में नजर आ रहे हैं और इनका ये एटीट्यूड ना मुंह के बल गिरेगा ये इंसान गाइस। देखिए इनको आपके सामने आकर माफी मांगनी होगी, ये खुद जो है रिलेशनशिप का ऑफर आपको देंगे। ये मेरा आपके, आपके साथ दा, दावा है गाइज, आपको मैं ये दावा चैलेंज कर रही हूँ कि इस इंसान को झुकना ही पड़ेगा। एक और कार्ड निकालते हैं, पार्टिसिपेशन का कार्ड आया है। देखिए बिल्कुल आप दोनों का ना मिलना होना ही है गाइस। देखिए जस्टिस को देख लीजिए, पार्टिसिपेशन को देख लीजिए, देख लीजिए कि यानी कि अभी ना आपके पर्सन कहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, थर्ड पार्टी के साथ। थर्ड पार्टी के साथ इनका बिजनेस हो सकता है, थर्ड पार्टी के साथ इनका रिलेशनशिप हो सकता है, फैमिली थर्ड पार्टी हो सकती है, कोई दोस्त थर्ड पार्टी हो सकती है। तो <coughs> बिल्कुल आपके साथ बिल्कुल ये किसी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, आपके साथ मिल नहीं रहे, आपके साथ कम्युनिकेट नहीं कर रहे, आपके साथ बातचीत नहीं हो रही है ना। तो आप देखिए बहुत जल्दी आप दोनों के बीच में जो है मिलना हो रहा है, पार्टिसिपेशन आप लोग कर रहे हो एक दूसरे के साथ, हर चीज़ जो है आप लोग मिलकर करने वाले हो, ठीक है। तो मुलाकात यहाँ पर होने वाली है और बहुत खूबसूरत जो है नंबर फोर का कार्ड आया है यहाँ पर कि पार्टिसिपेट करते हुए नजर आए हो यूनिवर्स को आप, ठीक है। आप दोनों के बीच में यहाँ पर मिलना तय है गाइस, ठीक है। तो ये दो कार्ड्स मैंने निकाल लिए हैं यहाँ से। चलिए देखते हैं अब एंजल की तरफ से आपके लिए क्या है गाइस।
There is something better. तो देखिए जैसा कि मैंने कहा है आपको, है ना, मैंने आपको डंके की चोट पर ये कहा है गाइस कि इंसाफ आपको मिलेगा, रिलेशनशिप में सुधार होगी, डेफिनेटली होगी। भले ही अभी आपके पोर्शन का और थर्ड पार्टी का पलड़ा भारी चल रहा है, पर आने वाले वक्त में गाइस थर्ड पार्टी भी मुंह के बल गिरेगा, आपके पोर्शन का ईगो और एटीट्यूड भी गिरने वाला है और जस्टिस आपको, यानी कि फैसला आप करोगे कि इस इंसान को आपको रिजेक्ट करना है या फिर you know आपको इस इंसान को एक्सेप्ट करना है। तो बिल्कुल आपके लिए बहुत अच्छा इस रिलेशनशिप में ना बहुत अच्छी चीज़ें होने वाली है। देयर इज समथिंग बेटर, कुछ अच्छी चीज़ें हैं लिखी गई है। इस रिलेशनशिप को जो है सुधार करना ही होगा, सुधार के कगार पर ये रिलेशनशिप पहुंचकर ही रहेगा गाइस, ठीक है। तो अच्छा कुछ होने वाला है, something better is there for you, आपके लिए कुछ अच्छा यहाँ पर बनाकर रखा जा चुका है इस रिलेशनशिप में, तो बिल्कुल भी आपको उम्मीद हारने की ज़रूरत नहीं है। चलिए एनर्जी ऑरेकल कार्ड से भी देख लेते हैं कैसा है एनर्जी। द सन, वाह, तो रीडिंग में सन का कार्ड आ जाए, है ना, और वो भी एनर्जी ऑरेकल कार्ड से, तो मैं आपसे क्या कह रही हूँ, है ना, कि जो भी विशेष है, है ना, जो भी यहाँ पर सपने हैं, जो भी इच्छाएं हैं, जो भी डिजायर्स है आपके पर्सन की ना, वो सारे डिजायर्स को पूरा करने के लिए आपके रिलेशनशिप में देखिए सन का कार्ड आया है, यानी कि आपके लाइफ में, आपके रिलेशनशिप में पॉजिटिविटी आने वाली है। आपके रिलेशनशिप में जो अंधेरा अभी छाया हुआ है, भरोसा टूटा हुआ है, दोनों सेपरेशन में चल रहे हो, तो इसका अंत होने वाला है और आप के और इन, इनके रिलेशनशिप में खुशियां बहुत जल्दी आने वाली है गाइज। सन का कार्ड आप जानते हो क्या होता है, सन का कार्ड होता है हैप्पी रिलेशनशिप का कार्ड, जॉयफुल रिलेशनशिप का कार्ड, हैप्पी मैरिज का कार्ड, है ना, हैप्पी रिलेशनशिप, हैप्पी लव, सारी चीज़ें हैप्पी हैप्पी, यानी कि खुशियों वाला कार्ड निकल कर आया है, जो है आप दोनों के रिलेशनशिप का आने वाला फ्यूचर, ठीक है। तो हैप्पीनेस के लिए तैयार हो जाओ, ट्रैवलिंग के लिए तैयार हो जाओ, इस इंसान के साथ सेलिब्रेशन के लिए तैयार हो जाओ, इस इंसान से मिलने के लिए तैयार हो जाओ गाइज, और ऑफर्स के लिए भी आपको होना है तैयार। तो एनर्जी ऑरेकल कार्ड से आपको मिल चुका है सन का कार्ड, और हमें क्या चाहिए गाइज। तो अभी जो सिचुएशन चल रही है ना, उससे हताश, निराश, परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है गाइज, ठीक है। इस इंसान को ना इनकी, इनकी जो जगह है ना वो ऊपर वाला बहुत जल्दी दिखाने वाला है, ठीक है। इनको ये पता चलने वाला है कि इनका जो प्यार है वो आपके साथ है, आप ही वो हो, वो सोर्स ऑफ हैप्पीनेस आप ही हो गाइस। वो, वो कहते हैं ना, वो पुल आप हो, है ना, जो इनको प्यार दे सकती है, जिन जहाँ से इनको वो सारा सेटिस्फैक्शन मिल सकता है। बाकी जगह तो यहाँ पर जो चल रहा है ना गाइस, वो हो सकता है कि अट्रैक्शन है, हो सकता है रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, पर इनकी असली खुशी तो आपके साथ ही होने वाली है गाइस। और ये अपनी खुशियों को पूरा करने के लिए अपने घमंड से नीचे गिरकर, है ना, इनके पाँव बहुत जल्दी जमीन पर आने वाले हैं क्योंकि ये उड़ रहे हैं। देखिए फूल का कार्ड आया है ना, तो इनको इनके एटीट्यूड से गिराकर ये ईश्वर जो है आपकी तरफ डेफिनेटली लेकर आएगी और आपके रिलेशनशिप में सुधार होकर ही रहेगा, क्योंकि सन भी आ गया है रीडिंग में और ये कार्ड आ गया तो सोचो कि रिलेशनशिप खत्म होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। यहाँ पर तो अब न्यू बिगनिंग होनी है, सवेरा होना है, खुशियाँ आप दोनों को मिलनी है, है ना। तो बहुत सारी चीजें तो अभी देखना बाकी है गाइस, लोगों को जमीन पर गिरते हुए तो आपको देखना बाकी है गाइस, तो उसके लिए भी आपको इंतजार करना है, ठीक है। पेशेंस लूज मत करो, होप लूज मत करो, उम्मीदें मत खो, ठीक है। जस्टिस आपको डेफिनेटली मिलकर रहेगी, समझ गए गाइस। तो गाइस ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है गाइस तो वीडियो पर लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है, B K H P S X E I J N U W R Z, हमारा पाइल नंबर टू। तो चलिए देखकर बताते हैं आपको कि क्या आप दोनों के रिश्ते में सुधार होगा, ईश्वर की क्या मर्जी है, एंजल्स की क्या मर्जी है, यूनिवर्स की क्या मर्जी है और आपके पर्सन की क्या मर्जी है। इस रिश्ते को लेकर क्या सुधार नजर आएगा हमें इस रिश्ते में। तो चलिए आपके कंफ्यूजन को करते हैं आज क्लियर। आप हो जाइए पॉजिटिव एनर्जी में पाइल नंबर टू। तो सबसे पहले इस कार्ड्स, इस डेक से हम ना आठ कार्ड्स निकालेंगे गाइस, ठीक है, और दूसरे डेक से भी हम कार्ड्स निकालेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं इनकी एनर्जीज कैसी है, आपके पर्सन के एनर्जीज हम देखेंगे गाइस, ठीक है, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हो जो रिश्ते में सुधार चाहते हो, पर आ, आपके पर्सन की भी मर्जी तो जाननी है ना गाइस, है ना, और यूनिवर्स की मर्जी भी जाननी है। तो देखकर बताते हैं अब कार्ड्स कैसे निकल कर आते हैं। तो थोड़ा सा करिए इंतजार। चलिए गाइस निकालते हैं कार्ड्स। पहला कार्ड आ गया डेथ का कार्ड। ये हुई ना बात। देखिए गाइस पहले ही कार्ड ने जो है बहुत खूबसूरत इशारा हमको कर दिया है और ये मेजर अरकाना से कार्ड आता है और मेजर का मतलब होता है क्या, कुछ बड़ा, कुछ बहुत बड़ा जो होने वाला है, है ना। और डेथ का मतलब हमेशा होता है कि जो चीज़ें ख़त्म हुई हैं, जिस रिश्ते का अभी अंत हुआ है, उसकी फिर से नई शुरुआत होनी है। तो पहले ही कार्ड से आप समझ जाओ कि आपके रिश्ते में सुधार होगी या फिर नहीं होगी, है ना, क्योंकि आपको इशारा ऊपर वाले ने ऑलरेडी एक कार्ड के जरिए दे दिया है। अब बाकी कार्ड्स कैसे निकल कर आते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता गाइस, क्योंकि अभी प्रेजेंट सिचुएशन आप दोनों की कैसी है, है ना, जो चल रहा है वो चल रहा है, इसे हम बदल नहीं सकते, पर आने वाला समय बहुत बड़ा बदलाव लेकर आप दोनों के रिलेशनशिप में आ रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन होने वाली है गाइज। और देख लीजिए, मैं बोल रही थी कि आने वाला वक्त बहुत सारी चीज़ें लेकर आ रहा है और हमें मिल चुका है नाइन ऑफ कप्स, यानी कि विश फुलफिलमेंट का कार्ड होता है ये, है कि नहीं? जानते हो ना आप? वाह, देख लीजिए, बस इसी की कमी थी और ये भी निकल कर आ गई है ना, क्वीन ऑफ कप्स, यानी कि आपकी एनर्जी होती है गाइज, आप जानते हो ना? <laughs> वाह, beautiful card, beautiful reading. Ace of wands, क्या बात है गाइस। तो प्यार के साथ साथ बहुत पैशन है आपके लिए, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है, सेक्सुअली भी प्यार है, फिजिकली प्यार है, इमोशनली प्यार है, है ना। यानी कि प्यार और सेक्स दोनों का कॉम्बिनेशन मुझे यहाँ पर जो है आपके पोर्शन की एनर्जी में आपके लिए नजर आ रही है। और यहाँ पर देखिए, इनकी जो ख्वाहिशें है ना, इनकी जो इच्छा है वो आपके साथ ही ख़त्म होगी, समझ गए? यानी कि आपसे इनको प्यार मिले, आपसे इनको फिजिकल सेटिस्फैक्शन मिले, तभी जाकर इनकी ख्वाहिशें पूरी होंगी, इनके डिजायर्स पूरे पूरे होंगे, समझ रहे हो गाइस? तो बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स निकल कर आए हैं, समझ रहे हो गाइस? अब देखते हैं कि दो प्यार करने वाले वालों के बीच में ये डेथ का कार्ड क्यों आ गया, रिलेशनशिप आज ख़त्म क्यों हुआ है? आ, कोई ना कोई रीज़न तो होना चाहिए। अब ऊपर जो चार कार्ड निकल कर आए हैं उसमें रीज़न तो निकल कर नहीं आया, और मैं जानती हूँ कि आ, कुछ ना कुछ कमियां निकल कर डेफिनेटली आएगी रीडिंग में, है ना, कि कारण तो चाहिए हमें कि किस कारण से रिश्ता, प्यार करने वालों के बीच का रिश्ता आज ख़त्म हुआ है। तो फिर से आपकी एनर्जी नाइन ऑफ पेंटिकल्स की निकल कर आई है। वाह, आपको तो ये इंसान पता नहीं क्या मानते हैं गाइस, समझ में नहीं आ रहा कि आपको ना ये इंसान दिलो जान से ये इंसान चाहता है आपको, दिलो जान से, दावा है ये मेरा आपको। क्वीन ऑफ वैंड्स, ओहो <clears throat> देख लीजिए, सोलमेट का ही कनेक्शन है ये, हंड्रेड परसेंट सोलमेट का कनेक्शन है। जितनी भी एनर्जीज निकल कर आई है, और ये पास्ट पर्सन की एनर्जी होती है कि कोई है इनकी लाइफ में जो इनके साथ पास्ट में जुड़ा हुआ है, यानी कि अभी अगर आपके पर्सन आपके साथ रिलेशनशिप में नहीं भी है ना गाइस, तो भी ये जो है इंसान आपका ही सोलमेट है, ये आपको ही अपना सोलमेट मान रहा है, ठीक है। इनकी ज़िंदगी में और कोई नहीं हो सकता आपके अलावा। पास्ट पर्सन की एनर्जी होती है, और आपके पर्सन के एनर्जीज में देख लीजिए, सिर्फ आप ही छाए हुए हो, आप ही डूबे हुए हो गाइज, और कोई मुझे नजर नहीं आ रहा। आपके लिए जुनून है, आपके लिए प्यार है, आपके लिए पैशन है, आपकी यादों में है ये इंसान। पाइल नंबर टू, बहुत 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 लकी हो आप। ये इंसान आपको भूल नहीं पा रहा, ये तो मेरी गारंटी है गाइज, भूल नहीं पा रहा एक सेकंड के लिए भी। फायर की एनर्जी है, प्यार की एनर्जी है, लव की एनर्जी है। वाह, कप्स ही कप्स चारों तरफ। लास्ट कार्ड यहाँ से निकालेंगे और ये आ गया हमारा फिर से एस ऑफ सोर्ड्स, ठीक है। तो <clears throat> ये रहे वो आठ कार्ड जो मैंने निकाले हैं यहाँ से। अब तीन, यहाँ से मैं चार कार्ड दूसरे डेक से भी निकालूंगी गाइस। क्या खूबसूरत कार्ड्स निकल कर आए हैं गाइस। सबसे बड़ा जो आप दोनों के बीच में जो रिश्ता खराब हुआ है ना गाइस, जो सेपरेशन आई है, उसके पीछे तो मुझे एक वजह, दो वजह नजर आई है, मैं आपको बताऊंगी कुछ देर। सबसे बड़ा खेल तो यहाँ पर लगता है कि किस्मत ने ही खेला है, क्योंकि डेथ का कार्ड हमेशा साइकिल को दिखाता है, डेथ का कार्ड हमेशा बदलाव को दिखाता है कि रिश्ते में बदलाव ज़रूरी था। आप दोनों के रिलेशनशिप में ना कुछ चीज़ें घ-, कुछ घटनाएं होनी ज़रूरी थी, सेपरेशन होना ज़रूरी था, तो कर्मा ने ही कुछ खेल खेला है आप दोनों के बीच में, समझ गए। पास्ट लाइफ कनेक्शन भी आप लोगों का हो सकता है, पिछले जन्म का रिश्ता भी आप दोनों का हो सकता है, जहां पर आप लोग सोलमेट रह चुके हो ऑलरेडी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ से क्या निकलता है। स्टार, देख लीजिए यहाँ पर भी हमें नाइन ऑफ कप्स मिला और यहाँ पर भी हमें स्टार का कार्ड मिल चुका है। टेन ऑफ पेंटिकल्स। गाइस क्या बताऊं मैं आपको, आप दोनों का फ्यूचर ना मुझे इतना दमदार नजर आया है ना कि मैं बहुत खुश हो गई हूँ कार्ड्स को देखकर। बहुत खूबसूरत आप दोनों का रिलेशनशिप बहुत अच्छे मुकाम पर, मंजिल इसकी बहुत अच्छी होने वाली है। देख लीजिए इसी की कमी थी, ये भी आ गई। चैरिट का <laughs> चैरिट का एक्शन हमको आज रीडिंग में मिल गया गाइस। मेजर अरकाना से बहुत बड़े कार्ड्स निकल कर आए हैं, अब तक तीन नजर आ चुके हैं। देखते हैं लास्ट कार्ड में क्या निकल कर आता है। एट ऑफ पेंटिकल्स। क्या आप दोनों का रिश्ता सुधरेगा जो बिगड़ा है? और हमें मिल चुका है रिश्ता बनाने का कार्ड, यानी कि मेंटेनेंस का कार्ड, एट ऑफ पेंटिकल्स। जवाब मिल गया गाइस आपको। क्या मैं अब रीडिंग कंटिन्यू करूं या ना करूं गाइस, कि यहीं पर खत्म कर दूं? डेथ का कार्ड और यहाँ पर जो है फिर से मेहनत करने का कार्ड, बनने, बनाने का कार्ड, शुरुआत से जो है बेसिक चीज़ है, you know फाउंडेशन बनाने का कार्ड, रिश्ते में जो भी बिगड़ा है उसे बनाने का कार्ड हमें मिल चुका है गाइस। आप क्या कहूँ मैं आपको, ब्यूटीफुल। तो ये रहे गाइस कार्ड्स। चलिए अब आपको ना साइन और एलिमेंट की तरफ भी लेकर चलते हैं। साइन और एलिमेंट में जैसा कि मैंने कहा कि मेजर अरकाना से तीन बड़े कार्ड्स हमें मिले हैं आज। हो सकता है कि ये रीडिंग स्कॉर्पियो को ज़्यादा रेजोनेट हो या फिर एक्वेरियस को हो या फिर कैंसर को हो, ठीक है। इसके अलावा हमें नजर आया है water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। उसके बाद अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। उसके बाद फायर साइन भी है लियो, सैजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु, मेष राशि। और कम लोगों के लिए एयर साइन निकल कर आया है, पर आया है गाइस, ठीक है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। तो गाइस क्या है <clears throat> आप दोनों का भविष्य, क्या इस रिश्ते में कोई चांस है, है ना? क्या आपको इनका इंतजार करना आपके लिए सही है? तो मैं तो कह रही हूँ गाइस कि प्यार, प्यार ना कम होने का सवाल ही नहीं है। मैंने कहा कि आप, आप में से बहुत से लोग आज जो रीडिंग देख रहे हो ना, आप दोनों का इस इंसान के साथ पहले से ही नाता है। तेरा मुझसे है पहले का नाता कोई, यूं ही नहीं दिल दुखाता कोई। तो ऐसा कुछ ऐसा ही सिचुएशन मुझे नजर आया है कि ये इस इंसान का और आपका प्यार बहुत डीप है गाइस, बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हो, बहुत ज़्यादा कनेक्टेड मुझे आप लोग नजर आ रहे हो। पर इतना प्यार होने के बावजूद you know ये इंसान आपको अपना सोलमेट मानते हैं, ये इंसान आपको अपना विश मानते हैं, अपनी ख्वाहिशें मानते हैं, आपको अपनी दुआएं मानते हैं गाइस, ठीक है। देख लीजिए आपकी एनर्जी दो दो निकल कर आई है यहाँ पर। इस रीडिंग में ना प्यार है, सेक्स है, अट्रैक्शन है, मैग्नेट है, सारी की सारी फीलिंग्स है गाइस। यहाँ पर मिक्स ऑफ इमोशंस मुझे आपके पर्सन के एनर्जीज में नजर आ रही है। तो इतना सारा कुछ होने के बावजूद रिश्ते में ये डेथ क्यों हो गया, ये रिश्ता ख़त्म क्यों हो गया, ये रिश्ता बिल्कुल अभी जो मुझे लग रहा है कि आ, इसका, इसके अंजाम तक ये रिश्ता जो है आप दोनों का रिश्ता पहुंच गया, यानी कि रिलेशनशिप में अभी कुछ बचा नहीं है, है ना। इस, इस कगार पर जाकर पहुंच गया आपका हंसता खेलता प्यारा सा खूबसूरत सा रिश्ता। तो वजह मुझे यहाँ पर दो नजर आई है गाइस। पहला तो सबसे बड़ा मैंने कह दिया ना कि खेल ही जो है कर्मा ने खेल दिया, खेल ही जो है यहाँ पर आप दोनों को जुदा करवाने का जो है ऊपर वाले की मर्जी थी। आप दोनों के बीच में एक ऐसा साइकिल चल रहा था जिसमें आप दोनों मिले, आप दोनों में प्यार हुआ, आप दोनों में आकर्षण हुआ, आप दोनों ने अपने आप को दिल एक दूसरे को ना अपना दिल दे दिया, अपना जीवन एक दूसरे के नाम कर दिया, यानी कि दोनों ही एक दूसरे में इस कदर खो गए, इस कदर डूब गए, आप दोनों ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि एक दिन आपका रिश्ता इस तरीके से अचानक से ख़त्म हो जाएगा, you know कि अनएक्सपेक्टेड वे में ख़त्म हो गया सारी चीज़ें। तो सबसे बड़ा जुदाई जो लाया गया है वो डेथ ने ही लाया है, यानी कि यूनिवर्स या फिर कहीं कह लीजिए ईश्वर ने ही आप दोनों को अभी अलग किया है गाइस, क्योंकि हो सकता है कि कुछ बदलाव की ज़रूरत थी आप दोनों के रिलेशनशिप में, कुछ चीज़ों को चेंज होना ज़रूरत था यहाँ पर, समझ गए। और दूसरा जो मुझे एंगल नज़र आया है वो मुझे किसी एक महिला की एनर्जी भी नज़र आई है, क्वीन ऑफ वैंड्स यहाँ पर जो दिख रही है गाइज। वो हो सकता है कि आप दोनों का रिश्ता, रिश्ते में कोई एक ना मीडिएटर आ गया, कोई एक बीच में कोई एक ऐसी महिला आ गई जिनसे आप दोनों का प्यार बर्दाश्त नहीं हुआ, जो आप दोनों को अलग करवाना चाहती थी। दोस्त हो सकते हैं, रिलेटिव से कोई हो सकते हैं, फैमिली से कोई हो सकते हैं, आपकी तरफ से भी कोई हो सकता है, इनकी तरफ से भी कोई हो सकता है, है ना। तो कोई ना कोई एक ऐसा इंसान मुझे नजर आया है। तो ये तो बस एक बहाना है। मैं कहती हूँ ना कि जब भी दो प्यार करने वालों के बीच में कोई तीसरा पक्ष आता है, कोई तीसरा एंगल आता है, कोई तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा आता है, तो वो महज एक you know वो एक वजह होती है गाइस। पर मेन जो यहाँ पर आप दोनों के बीच में रिलेशनशिप टूटा है वो ईश्वर ने ही चाहा था कि अभी आप दोनों के बीच में जुदाई होनी है, आप दोनों को कुछ लेसन्स लेने हैं, आप दोनों को कुछ पाठ सीखने हैं, है ना। एक दूसरे की वैल्यू अगर आप लोग नहीं कर रहे थे तो वैल्यू बढ़ाने के लिए भी है ना कभी कभी जुदाई ज़रूरी होती है। तो आपको सोचना है कि ये जो जुदाई हुई है वो आप दोनों की मर्जी के खिलाफ हुई है, ऊपर वाला या फिर कुछ यहाँ पर कर्मा चल रहा था, कुछ चीज़ें ऐसी चल रही थी जिसके वजह से ये एंड हुआ है गाइस, ठीक है। तो अब जैसा कि आप देख लीजिए, कोई भी कार्ड उठाकर देख लीजिएगा, इसमें आपको क्या बताऊं।
फ्यूचर इतना खूबसूरत है, है ना। फ्यूचर से भी बढ़कर तो मुझे प्रेजेंट यहाँ पर एनर्जीज जो नज़र आई है वो बहुत ही बहुत ही सुपर्ब नज़र आई है। देखिए गाइस, ये इंसान आपको ना एक सेकंड के लिए भी अपने दिमाग से नहीं निकाल पा रहा। आपने इनको जो प्यार किया है ना, उस प्यार को ये बंदा नहीं भूल पा रहा या बंदी नहीं भूल पा रही है ना। आपको अगर जब भी याद करता है तो आपके द्वारा किए गए, आ, इनकी इन, आपने जो इनका देखभाल किया है ना, आपने इनको जो संभाला है, आपने इनको प्यार से जो भरा है, है ना, उन प्यार को ये इंसान बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। पाइल नंबर टू, ये बात मैं आपको कैसे बताऊं। देखिए मेरा मैं, मैं इन कार्ड्स को देखकर ना मैं इतना ज़्यादा हैप्पी फील कर रही हूँ, इतना मुझे, मुझे खुशी महसूस हो रही है ना कि चलो यार कि रिलेशनशिप इस कदर टूटा है ना, इस कदर से जो है रिलेशनशिप ख़त्म हो गया, फिर भी कोई इंसान है जो आपको भूल नहीं पा रहा। देखिए आपके यादों में है ये इंसान। नाइन ऑफ पेंटिकल्स भी यहाँ पर आ गया। अब नाइन ऑफ पेंटिकल्स बताता है कि इस इंसान को लगता है कि आप ही वो हो जिसे इनके लिए बनाया गया है, यानी कि परफेक्ट जीवन साथी का कार्ड आपको मिला है। परफेक्ट जीवन साथी का कार्ड जो इनको इमोशनली सेटिस्फाइड कर सकते हो, जो इनको फिजिकली सेटिस्फाइड कर सकते हो, जो इनको सपोर्ट कर सकते हो, जो, जो इनका बैकबोन यानी कि रीढ़ की हड्डी जिसे कहते हैं ना गाइस, अगर इंसान के शरीर में रीढ़ की हड्डी ना हुई तो वो इंसान नाकारा हो जाता है गाइस। तो आप उनके लिए वो एक सपोर्ट सिस्टम हो जिससे इनको हर चीज़ मिल रही है, प्यार मिल रहा है, सपोर्ट मिल रहा है, केयर मिल रहा है गाइस। आपको तो ये अपना जीवन साथी मान कर बैठा हुआ है ये इंसान गाइस, है ना। इनकी भावनाओं में कोई भी फेरबदल नहीं हुआ है। जो प्यार आप दोनों के बीच में पहले था, मुझे लगता है कि वो प्यार अभी और बढ़ गया है इनके मन में। यानी कि इस बदलाव ने ना, इस ट्रांसफॉर्मेशन ने, इस चेंजेस ने इन, इस इंसान को आपकी कदर करना सिखा दिया है। शायद ईश्वर यही चाहते थे कि जुदाई हो और इस इंसान को आपकी वैल्यू पता चले। हो सकता है कि पिछले वक्त ये इंसान आपकी वैल्यू नहीं करता था, आपके प्यार को समझ नहीं पा रहा था, आप दोनों के स्ट्रॉन्ग कनेक्शन को जो पिछले जन्म से चलता आया है, आप दोनों का जो रिश्ता है ना, उसे ये इंसान समझ नहीं पाया था। तो समझाने के लिए भी हो सकता है कि इस रिश्ते का टूटना ज़रूरी था गाइस, जो टूटा और टूटने के बाद आज मुझे नज़र आ रहा है कि ये इंसान सिर्फ आपके ख्यालों में है, आप में खोया है, आपके लिए पैशन फील करता है, आपके लिए जज्बात फील करता है, आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार फील करता है और सिर्फ आपको पाने की ख्वाहिश इस इंसान के मन में चल रही है गाइस। देखिए यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स आ गया। ये टेन ऑफ पेंटिकल्स ये दिखा रहा है कि इनको आप चाहिए, इनको आप इनके घर पे चाहिए, इनको आप अप-, इनकी ज़िंदगी में चाहिए, इनको आप इनके कैरियर में चाहिए, यानी कि चारों तरफ ये इंसान आपको ही देखते हैं, आपके साथ ये इंसान आगे बढ़ना चाहते हैं, आपके साथ ये इंसान सक्सेसफुल होना चाहते हैं, है ना। अगर आप इनकी ज़िंदगी में नहीं रही तो ये ना ये सक्सेस इनकी किसी काम की है, ना ही ये दौलत इनके किसी काम की है, ना ही ये रुतबा इनका किसी काम का है। यानी कि ये हमेशा यही महसूस करेंगे कि मेरी इच्छा अधूरी रह गई, मेरे पास आज सब कुछ है पर मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं कहीं ना कहीं खाली हूँ, है ना। तो इस तरीके का आपको इस तरीके से ये एक वरदान की तरह देख रहे हैं पाइल नंबर टू। मैं कैसे आपको बयां करूँ, मेरे पास ना जब ऐसे कार्ड्स निकल कर आते हैं तो मेरे पास शब्द नहीं होते, मुझे शब्द नहीं मिलते हैं कि मैं कैसे आपको बता सकूं कि you know मेरे अंदर कैसी भावनाएं हैं इस इंसान की फीलिंग्स को लेकर, है ना। मैं चाहती हूँ कि बहुत सारे शब्द आपके सामने रखूं, इनकी फीलिंग्स को ना उड़ेल कर आपके सामने रख दूं, पर मैं कर नहीं पाती हूँ गाइज। मैं ज़्यादा हद से ज़्यादा ही एक्साइटेड हो जाती हूँ। तो बहरहाल देखिए गाइज, मैंने कहा ना कि जितना भी यहाँ पर देरी हुआ है वो इसी डेथ के कार्ड की वजह से हुआ है गाइज। आप दोनों का रिश्ता बनना ही नहीं है गाइज, सुधरना ही नहीं है, बल्कि आप दोनों के रिश्ते को तो ना टेन ऑफ पेंटिकल्स में जाकर ख़त्म होना है, यानी कि successful marriage life, successful career life, successful love life, successful बाल बच्चों वाली लाइफ, you know सारे सारी चीज़ों से संपन्न आपको होना है। और ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो जाकर ख़त्म होगी टेन ऑफ पेंटिकल्स में, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी हुआ है गाइस, वक्त ने आप दोनों को अलग किया है, वक्त ने दो प्यार करने वालों को जुदा किया है। ये इंसान किसी नए इंसान के साथ अगर है भी, सपोज मैं अगर कह दूं कि यहाँ पर जो महिला का कार्ड आया है वो अगर कोई थर्ड पार्टी है जो आप दोनों के बीच में बेझिझक होकर आ गई ना, तो आपको सोचना है कि अगर ये किसी और कनेक्शन में भी है ना गाइज, ये इंसान सिर्फ अपने पास्ट को याद कर रहा है। देख लीजिए, ये है इनका पास्ट, यानी कि आप देखिए किस कदर जो है आप में डूबा हुआ है ये इंसान, भूल ही नहीं पा रहा इस कनेक्शन को। पास्ट पर्सन का कार्ड होता है ये गाइज, और पास्ट में कौन था? पास्ट में थे आप, जिनके साथ अभी इनका रिलेशनशिप नहीं है, ठीक है। तो ये इंसान आप में है, आप में खोया हुआ है, पूरी तरीके से डूबा हुआ है। ये आपको मन्नतों में मांग रहा है साइलेंटली, you know ज़्यादा शोर शराबा नहीं है, ज़्यादा दिखावा नहीं है। ये इंसान आपको पाना चाहते हैं, आपको मांग रहे हैं। ये इंसान मैनिफेस्ट साइलेंटली कर रहे गाइस, चुपचाप गुपचुप तरीके से, सीक्रेट तरीके से गाइस। इस इंसान की एक ही ख्वाहिश है कि इनका प्यार इनको मिल जाए, इनके प्यार के साथ इनकी नई शुरुआत हो जाए, इनके प्यार के साथ इनका घर बस जाए, आप, आप दोनों का रिलेशनशिप जो है सुधर जाए, जो बिगड़ा है वो बन, बन जाए, है ना। तो इन सारी चीज़ों को ही आपके पर्सन मैनिफेस्ट करते हुए नजर आए हैं। पाइल नंबर टू, कितनी अच्छी रीडिंग है आज की, बहुत माइंड ब्लोइंग रीडिंग है गाइज। ये इंसान आपको बिल्कुल भी you know ख्यालों से निकालना तो दूर की बात है गाइज, ये इंसान तो आपको एक पल के लिए अपने दिमाग से नहीं तक नहीं निकाल पाता, अपने दिल से नहीं निकाल पाता। ये इंसान बस यहाँ पर वक्त का इंतज़ार कर रहा है कि कब इनकी ख्वाहिशें पूरी हो, कब इनका प्यार जो है इनकी लाइफ में वापस आ जाए। मैं आपको बता दूं गाइज, रिलेशनशिप मैंने कह दिया, सुधार का तो सवाल ही नहीं, यहाँ तो मैंने आपको प्रिडिक्शन ये भी कर दिया है, मेरी भविष्यवाणी यहाँ पर ये भी है कि आप दोनों का रिलेशनशिप टेन ऑफ पेंटिकल्स में जाकर ख़त्म होगा। पहले इस साइकिल को ख़त्म होने दो, है ना, इस, इस चीज़ को एंड होने दो। कई लोगों का तो ये एंड हो रहा है, है ना, बहुत जल्दी नया ट्रांसफॉर्मेशन, नई, नया बदलाव, रिलेशनशिप में बदलाव, प्यार में बदलाव, है ना, एनर्जीज में बदलाव यहाँ पर होगी और आप दोनों का रिश्ता खत्म होगा टेन ऑफ पेंटिकल, पेंटिकल्स पर जाकर। आपके पोर्शन की जो भी मन्नतें यहाँ पर चल रही है ना, जिसे पाने के लिए ये इंसान दुआएं कर रहा है, है ना, ये इस इंसान की ख्वाहिशें डेफिनेटली पूरी होगी, क्योंकि हमें मिला है दो दो विश फुलफिलमेंट का कार्ड।
शिद्दत वाला प्यार है पाइल नंबर टू ये ये इस इंसान का प्यार शिद्दत वाला है, समझ गए। और जहाँ पर शिद्दत होती है, लगन होती है, एहसास होता है ना, ऐसे ही लोगों की इच्छा जो है ऊपर वाला पूरी करते हैं। और यहाँ पर देखिए इस इंसान का इतना सारा जो चाहत निकल कर आया है आपके लिए, इमोशंस निकल कर आया है, जज्बात निकल कर आया है ना, तो ऊपर वाला भी जो है झुकेगा इनके सामने, ठीक है। इनके और आपके बीच में जो भी प्रॉब्लम है, चाहे ये क्वीन ऑफ वैंड्स प्रॉब्लम बनकर आई है या फिर साइकिल प्रॉब्लम बनकर आया है, इन सारी चीज़ों का खात्मा, इसका एंड होना है गाइज। और आप दोनों को एक दूसरे के लिए ही बनाया गया है, एक दूसरे की ज़िंदगी में आप दोनों को लाकर खड़ा कर दिया जाएगा, शामिल कर दिया जाएगा गाइज, समझ रहे हो। तो ये है आपका आने वाला भविष्य, जहाँ पर आपके पर्सन फिर से मेहनत करेंगे आपको पाने के लिए। आपका जो खोया हुआ भरोसा है ना, उस भरोसे को फिर से ये इंसान हासिल करेंगे, ठीक है। मेहनत करेंगे, एफर्ट्स लगाएंगे, आपको खुश करने का हर वो कोशिश ये इंसान करने वाला है। मेंटेनेंस का कार्ड, रिलेशनशिप में मेंटेनेंस का कार्ड हमें मिल चुका है गाइस। देखिए कितना खूबसूरत ट्रांसफॉर्मेशन है, कितना खूबसूरत बदलाव है, जहाँ पर कुछ चीज़ें ख़त्म तो हुई है पर फिर से बनने के लिए ख़त्म हुई है, फिर से न्यू बिगनिंग यहाँ पर होनी है। एस ऑफ वैंड्स यहाँ पर आ गया, एस ऑफ सोर्ड्स आ गया, दोनों ही कार्ड दिखा रहे हैं कि रिलेशनशिप फिर से स्टार्ट होगी, आप दोनों का चैप्टर फिर से लिखा जाएगा, you know, एक फिर से आप दोनों का कर्मा लिखा जाएगा, फिर से आप दोनों की लव स्टोरी लिखी जाएगी यहाँ पर, और ब्रांड न्यू बिगनिंग होगी जिसमें अब वक्त नहीं लगने वाला है गाइस। देखिए एस ऑफ सोर्ड्स ने बता दिया कि बहुत स्पीड में जो है आपके पर्सन बिगनिंग के लिए आ रहे हैं, ठीक है। आपको इनकी तरफ से बहुत जल्दी ऑफर्स मिलने वाले हैं, गुड न्यूज़ आपको सुनने को मिलेगा, ये इंसान आपसे मिलने के लिए भी आ सकते हैं। ऐसी जैसी चीज़ें ये इंसान आपको बताएगा ना कि आप, आप शॉक्ड हो जाओगे कि इतना प्यार अगर ये इंसान करता है तो दूर क्यों आया है। आपको ना कभी-कभी समझना चाहिए गाइस कि दूरी इंसान की चाहत से नहीं होती, कभी-कभी ना ऊपर वाला ही ऐसा कुछ खेल खेल जाता है ताकि लोगों की वैल्यू समझ में आए, ताकि लोगों को प्यार का दर्द क्या होता है वो समझ में आए, सेपरेशन क्या होता है वो समझ में आए, है ना। और रिश्ता जो है पहले बुरा था तो अब रिश्ता जो है अच्छा बने, है ना। तो सबक सिखाने के लिए भी कभी-कभी जो है जुदाई का सामना करना पड़ता है गाइस। पर आपका सोलमेट मुझे यहाँ पर नजर आ चुका है, बहुत जल्दी आपको प्यार से भरने के लिए। देखिए कितना खूबसूरत दो इंसान है जिसमें से एक दे रहा है दूसरा ले रहा है, दोनों के चेहरे पर स्माइल है, खुश है दोनों, है ना। तो इस तरीके से ये देखिए आपकी ज़िंदगी में प्यार भरने के लिए आ रहे हैं। आपका पास्ट है गाइस, ये ये इंसान आपका वही पास्ट है जो अभी आपके साथ सेपरेशन में है। ये इंसान आपको नहीं भूल पाया है गाइस, भले ही वो तमाम दूसरे रिश्तों में लगा हुआ है, अपने काम पर लगा हुआ है, कहीं पर भी अपनी ज़िंदगी में लगा हुआ है गाइस, ये इंसान वापस आकर ही रहेगा, रिश्ता सुधरेगा। ये तो दूर की बात है गाइज, रिश्ता तो बहुत <clears throat> ऐसे मुकाम पर पहुंचने वाला है जो आप सपने में भी नहीं सोच सकते। आप दोनों की लाइफ इतनी खुशहाल होने वाली है जहां पर आप दोनों सेटिस्फाइड हो जाओगे। आप इनके, आप इनको सेटिस्फाइड करोगे, आप इनको खुश करोगे, ये आपकी खुशियों का ध्यान देंगे, आपको कैसे खुश रखना है इनकी जिम्मेवारी ये होगी, है ना। तो एक दूसरे को फुलफिल करोगे क्योंकि आप दोनों ही एक दूसरे का विश फुलफिलमेंट होगा। मैं आपको ये भी बता दूं कि आप भी बहुत मैनिफेस्ट करते हुए मुझे नजर आए हो।
आप भी इनको पाने के लिए, इनके साथ नई बिगनिंग के लिए ना आप भी बहुत कोशिश कर रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो, दुआएं कर रहे हो गाइस। देखिए चैरिट का एक्शन हमको मिल चुका है मेजर अरकाना से, और चैरिट का एक्शन जब आता है, है ना, तो मैं क्या कहती हूँ आपसे कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये इंसान ना आए, सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये इंसान आपको कमिटमेंट ना दे, सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये इंसान आपको ना मिले। मिलना ही है। इस इंसान का इतना ज़्यादा संकल्प लेकर ये इंसान वापस जो है आपकी लाइफ में आ रहा है कि इनको आपको पाना ही पाना है, आपके साथ सक्सेस हासिल करनी ही है, विल पावर स्ट्रांग करके ये इंसान जो है वापस आएगा। इस तरीके का बदलाव आप दोनों के रिलेशनशिप में आपको बहुत जल्दी देखने को मिलने वाला है गाइस, ठीक है। तो तैयार हो जाओ पाइल नंबर टू ब्लेसिंग्स के लिए। ये ब्लेसिंग्स आपको बहुत जल्द मिलने वाली है। आपका सोलमेट जिनके साथ आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन भी है, जिनके बीच में जुदाई आई है कर्मा की वजह से या फिर साइकिल की वजह से, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो रही है और ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, बदलाव के लिए आपको तैयार होना है गाइस, ठीक है। चलिए अब दो कार्ड्स मैं ऑरेकल कार्ड से भी निकालूं यूनिवर्स की तरफ से। <clears throat> डूबा डूबा रहता हूँ आंखों में तेरे, दीवाना बन गया हूँ मैं चाहत में तेरे, अब दिन गुजरते नहीं, रातें कटती नहीं, तेरी तस्वीर से बात बनती नहीं, हो ना जा ना जा बेवफा, बेवफा ना जा, बेवफा ना जा, बेवफा ना जा। <clears throat> बिल्कुल डूबे हुए हैं, हंड्रेड परसेंट डूबे हुए हैं आपकी यादों में। ब्यूटीफुल <laughs> मजा आ गया। पहला कार्ड साइलेंस का आया है, तो यहाँ पर देखिए आप भी चुप हो, आपके पर्सन भी चुप है, खामोशी चल रही है, कम्युनिकेशन नहीं है, बातचीत नहीं है गाइज, है ना। बहुत सारी फीलिंग्स है <coughs> जो आपके पर्सन ने दबा रखी है अपने मन में, बहुत सारे इमोशंस है जो आपको दिखा नहीं रहे हैं, तो साइलेंस का दौर यहाँ पर चल रहा है। पर आप घबराइए मत, यूनिवर्स ने कहा है कि कभी-कभी चुप रहना भी अच्छा होता है, कभी-कभी चीज़ों को बदलने के लिए वक्त देना पड़ता है, है ना। तो झगड़े करने से अच्छा है कि चुप रहो, साइलेंस, साइलेंट मोड पे चले जाओ, है ना, क्योंकि वक्त वो ऐसा, ऐसा चीज़ होता है ना गाइस जो अच्छे अच्छों की चुप्पी को तोड़ देता है। तो अभी बुरा वक्त चल रहा है, चुपचाप रहो, ज़्यादा क्वेश्चंस मत करो, ज़्यादा सवाल मत करो कि ऐसा क्यों हो गया, वैसा क्यों हो गया, ऊपर वाला भी शायद आ, मेरे दर्द को नहीं पहचान पा रहा है ना। ऐसे सारे बेतुके सवाल का जो है आपको खात्मा करना है, चुपचाप बैठे रहना है, चुप्पी साध कर बैठनी है, इनको जो है अपना काम करने दो, ठीक है। ईश्वर को अपना काम करने दो गाइस। ऊपर वाले ने आप दोनों के रिलेशनशिप में बहुत सारी चीज़ें लिख कर रखी है गाइस, ठीक है।
आपको ये मिलनी ही है, कोई इसे आपसे नहीं छीन सकता है, कोई भी ताकत नहीं छीन सकती। भरोसा करो, have faith and have trust, ठीक है। एक और निकालते हैं, क्रिएटिविटी। देखिए यहाँ पर क्रिएशन होना है। मैंने कहा ना कि <clears throat> आप दोनों के बीच में बहुत सारी चीज़ें बननी है गाइस, ठीक है। जिस तरीके से यहाँ पर एक आपको नजर आता होगा, एक एंजल है, है ना, एक एंजल है जो आप दोनों के भविष्य को यहाँ पर कागज पर लिख रही है, बना रही है, पेंटिंग्स कर रही है। यहाँ पर फूल है, झरने हैं, यहाँ पर जो है, अ, रेनबोज है, यहाँ पर खूबसूरती है, यानी कि अबंडेंस है गाइज। आप दोनों की किस्मत बनाई जा रही है, लिखी जा रही है, तो ये सारी चीज़ें आपको मिलेगी, ठीक है। क्रिएशन यहाँ पर होगा, कुछ भी खत्म नहीं हुआ है। ये जो चीज़ें खत्म हुई है वो टेम्प्रेरी बेसिस पर खत्म हुई है, कुछ पलों के लिए खत्म हुई है, कुछ सबक देने के लिए खत्म हुई है, कुछ शिक्षाएं पाने के लिए खत्म हुई है, पर क्रिएशन तो होना है, बनना तो यहाँ पर तय है गाइस, क्रिएट होना है और एंजल्स क्रिएट करेगी आपकी डेस्टिनी को आपके पोर्शन के साथ, यूनिवर्स क्रिएट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर इस बन, बनने के लिए, क्रिएशन के लिए आपको रेडी होना है गाइस, ठीक है। बहुत ब्यूटीफुल मैसेज निकल कर आए हैं। चलिए एंजल की तरफ से भी देखते हैं कि अब क्या है यहाँ पर। जुदा हो के भी तो मुझ में कहीं बाकी है, मुझे तेरी याद क्यों चली आती है, तेरी यादों में खोया रहता हूँ, मुझको डसती है तन्हाइयाँ। वाह, मतलब ऐसा ही लग रहा है कि ये इंसान ऐसा ही फील कर रहे हैं कि जुदा होकर भी मैं तुझ में कहीं बाकी हूँ। वाह, क्या बात है गाइस। कॉम्प्रोमाइज, तो यहाँ पर आ गया है कॉम्प्रोमाइज का मैसेज, यानी कि जो भी चीज़ें आप दोनों के रिलेशनशिप में जो भी चल रहा है ना गाइज, वो कॉम्प्रोमाइज़ की वजह से हुआ है, है ना। आपने कुछ चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ की, इनको कुछ चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ी, यानी कि कॉम्प्रोमाइज़ करवाया गया है। मैंने कहा ना कि जो कनेक्शन आप दोनों का इतना स्ट्रांग निकल कर आया है ना गाइज, ये इतनी आसानी से छूटने वाला, टूटने वाला, बिगड़ने वाला रिश्ता तो है ही नहीं। कहीं ना कहीं मजबूरन ही आप दोनों को अलग होना पड़ा है, कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा है इस रिलेशनशिप में, ठीक है। तो बिल्कुल भी आप बिल्कुल भी अपने मन से, अपने दिल से इस बात को निकाल दो कि ये इंसान बेवफा है, इस इंसान ने आपको धोखा दिया है, इस इंसान ने जानबूझकर आपका दिल तोड़ा है। जो भी हुआ है गाइस, कॉम्प्रोमाइज़ की वजह से हुआ है, कॉम्प्रोमाइज़ करने को मजबूर होना पड़ा है। जैसे कि आप मजबूर हो ना अभी, है ना, आपके पर्सन ने आपसे रिलेशनशिप तोड़ा है तो आप क्या क्या कर रहे हो, कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो। चाहत नहीं है, इनसे दूर होना, पर फिर भी क्या कर रहे हो, आपको मानना ही पड़ रहा है क्योंकि आपके पास और कोई रास्ता नहीं है। तो ऐसा ही कुछ इस इंसान के साथ भी हुआ है कि इन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ में आकर लेट गो किया है रिलेशनशिप से, ये इंसान दूर हुए हैं, ठीक है। पर आप बिल्कुल भी वरी नहीं करते गाइस, टेंशन नहीं लेते, ठीक है। आने वाला वक्त बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत क्रिएटिव चीज़ें तो अभी आप दोनों को करनी है, आप दोनों को एक दूसरे का जीवन साथी बनना है गाइस, ठीक है। सारी चीज़ें प्लान हो चुकी है, यहाँ पर प्लानिंग हो चुकी है आप दोनों के रिलेशनशिप को बनाने की, ठीक है। बस यहाँ पर सही वक्त का इंतजार मुझे नजर आता है गाइज। इंतजार का फल मीठा होता है, मैं कहती हूँ ना गाइज। <laughs> चलिए अब एनर्जी ऑरेकल कार्ड से क्या है आपके लिए ये भी देख लेते हैं। फर्स्ट चक्रा आर्कएंजल माइकल का जो है आपके लिए मैसेज आया है, नंबर 35 यहाँ पर नजर आ रहा है गाइज। तो गाइज फर्स्ट चक्रा आर्कएंजल माइकल का जो यहाँ पर संदेश आया है, इसका मतलब ये होता है गाइज कि आपके और आपके पर्सन के बीच में जो भी रिलेशनशिप को लेकर प्रॉब्लम्स चल रही है ना, उस प्रॉब्लम का खत्म होने का वक्त आ गया है। वाह, ये हुई ना बात गाइज। अगर आप चाहते हो तो मैं आपको पढ़कर भी सुना सकती हूँ, पर इसकी ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब यही है कि इश्यूज जो प्रॉब्लम रिलेशनशिप में है, इश्यूज, छोटी मोटी तकरार, आप दोनों के बीच में जो भी समस्याएं हैं जिसकी वजह से आप दोनों अलग हुए हो ना, उन सारे इश्यूज का रिजॉल्व होने का वक्त आ गया है। समस्याओं का समाधान मिलने का वक्त आ गया है। रिलेशनशिप के प्रॉब्लम्स खत्म होने का वक्त आ गया है गाइज। तो चलिए ऊपर वाले ने भी हमें ये संदेश दे दिया है। अब और आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए गाइज, कितने प्रूफ और चाहिए, है ना। अब कितनों के लिए ये डेथ का कार्ड जो है रीबर्थ में ख-, जो है स्टार्ट होने वाला है, ये अब आपका किस किस का डिवाइन टाइमिंग आया है इस पर डिपेंड करता है। पर जिनका टाइमिंग आया है और जिनकी एनर्जीज आज इस रीडिंग में है गाइज, है ना, उनके लिए तो ये 1000% रेजोनेट होकर ही रहेगी और आपका जीवन साथी आपको मिलकर ही रहेगा, ये मेरा दावा है पाइल नंबर 2, ठीक है। तो इतना कहते हुए गाइज अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।